अइसकार वर फर से अपलों हुआ था य। यूनिक ओन-न गुरूम और आपने बड़ा इंटरस्टिंग टिपिक लेकिए आज वेगा पीक मार ने बड़ा जबरदस टॉपिक है और यहाइसा टोपिक है साथ साथ सबसे बड़ी बात अगर आप प्रेपेर कर रहे है अगर आप के अगर आप बीसी कर रहे हैं तो उन सब सब्सक्राइब अपने यह हमारे पूरे mathematics का आप कुछ भी पढ़ रहे हैं पहला टॉपिक होता है और आज मैं आपको नंबर सस्टम के दोनों स्रीच को बताऊंगा दोनों सुर्ज इनसेंस एक होता पहला हमारा जो होता है अरफ्मेटिक का नंबर सिस्टम ध्यां से देखिएगा इंट्रोड़क्शन वीडियो और इसमें आपको मैं चारूप टाइपस एक साथ बताऊंगा आए देखते होता है क्या है बैसिकले मूटर नंबर सिस्टम को दोड़ पार्ट में डिवाइड करते हैं एक तो मरा होता है अरिफ्मेटिक नंबर सिस्टम अरिफ्मेटिक अरिफ्मेटिक नंबर सिस्टम अरिफ्मेटिक नंबर सिस्टम बात समझ भी बैए दोनों के तो मरा कंपूर्टिक का नंबर सिस्टम तो आज में बैसे फॉकस करने वाला हूं कंप्रूटर के नमर सस्टम पढ़ा है बहुत सारे वीडियो पढ़े यूटूब पे कई लोगों से आप लोगों से आप लोगों सुना होगा पुक्स में पढ़ा लेकिन आज जब चुकि तो कंप्रूटर का नमबर सिस्टम हो दाने तो कंप्रूटर का मएऻ नमर सिस्टम होता है और अनुट भर इस थुड़ा से देधा होते हैं यहां पर नमबर सुस्टम होते हैं चारण तय diffusion होते हैं पहला होता हमारा डेसिमल नंबर है दूसरा होता है ہمारा बाइनरी नंबर कल और ठीसरा होता है अक्टर नंबर और चोथा होता है जो है Esta पढ़ना है वह पढ़ना है दो नंबर होता है पहला होता हमारा रियल नंबर और दूसरा होता है पहला है इमेजनरीनंबर होता है पहला और अगर आप डू रील और कॉंपलेक्स हो जा मेर जकन եैएटर ब yr देखाए नहीं कि फॉन में रख सकते हैं और यहां पे क्यूक्ति वेलों क答应 भी जीरो नहीं होगी इने पार्ट पॉजिटिव इंपीजर और जीरो इंटीजर होते हैं यहां पर दिखाए निदेरा कोई बात इमेदर लिख देता हूं इसको मैं यहां पर लिखता हूं जो मारा था पहला डेसी मल नमबर अटिक है तो फॉसलास्ट में आपको कम देखा परसानी ओना इंटीजर सोते हैं इंटीजर स्वितिन डैप्स को थे हैं इन पीजस मतलब करते ऐसी कोई बेन बर जिसको लोग नंबर राइं पर प्रेजेंट कर सकते हैं और यहां पर जाता तीन पार्ट होता हमारा इसको लोग क्या करेंगे इसको मिटाता हूं आप नोट्स बनातरी आपको फायदा होने वाला है ठीक है अब इसको मैं दुबारा में फिर से लिखता हूं चुक्कि अभी हम इसको इसले फिर से लिकिन ताकि हम लोhake कर पाएंगे इसको डिटेल 24 अराम से अच्छे से समझ पाएंगे ठीक है कुछ लोग कहते सब थोड़ा सब पढ़ाते तव ठीक है कोई बात नहीं थोटा सब टे चलने पी डाल लीजिए साब कब तक धीरे चलेंगे competition का दोर है अगर आप यह सोचते हैं कि आप को अगर खर्गोष की तरह चलेंगे या आप सर्फ कच्छवी की तरह चलेंगे तो आप सक्छ जांग तो यह अब असंभव है आप सबने कहानी सुने ने कच्छवी और खर्गोष की तो प्रगोष करते लोग कच्छव क के चाल में चलना चाहते है लेकिन एक बात जान देजिए अब क्या करना है आप को कच्छवी की तरे लगातार चलना है कच्छ वेकितर लगातार चलना और साथ में खरूश तरह तेज चलना है मैंस आपको अपनी स्पीड भी मेंटेन करनी ह साथ में accuracy मेंटेन करनी है अगर आप अपने आपको actual competitor मानते है तो मैंस यह आप टो मेंटें बोथ दिल्ट अधसे इन टाइम यो मस्ट बी वेरी अपरेट आपको एक्वरेट भी होना है और यह पिर मेंटेन यह पिर स्पीड अफ आप जो अब्सक्राइब करेंगे इसे पर बात करेंगे कंप्यूटर के नंबर सिस्टम को कंप्यूटर के नंबर सिस्टम को कि इसको रहो चाहर पार्ट में इसा कि मैंने किया था मुद्ग में पहला होता हुमारा यह शुक्यरा अधि तीसरा होता है कि ऑक्तन नंबर और छोथा होता है by 7不 PC से दिखेगा यह इंट्रोडव्ट्ड Śण है एकiva मुँआ रोट्वर हम लोग नदॉण से चल रहे हैं यंट्रोड रां से चलाव से चेंगे आपको और अगले पाँज मिनिट के इंदर मैं गारंटी लेता हूँगा मैं पूरा यह clear कर दूँगा कि यह actually होते क्या इसकी origin कहां से हो यह किस तरह से यूज होते हैं क्या हां कहां से questions हमारे एक्जाम में बनते हैं ठीक है सारी बात हो को सब्सक्राइब क्या होता है जो 0 से start होती है 1 2 3 4 5 6 7 8 and 9 कि यह नंबर होता है डेसी माल मन्स क्या होता है जीरो से start और कहां तक जाएगा नाइन तक जाना बाइनरी में क्या यूज करते हैं जो आप computer चलाते हैं जो आप coding करते हैं decoding करते हैं वो क्या होता है binary नंबर में होता है पूरा हमारा software पूरा हमारा computer कहां पर चलता है वह binary number से काम करता है जैसे ही आपने हमारे system को कोई भी command दिया किसी भी input करते हैं जैसे आपने keyboard से कोई भी command रिया CPU को तो प्रोसेसिंग शुरू होने से पहले आपका जो डेटा है वो convert किसमे होगा binary में binary में convert होने के बाद फिरी processing होती है ठीक है तो जो हमारा binary सबसे मज़ेदार हमारा जो है वो है hexadecimal number सबसे मज़ेदार हमारा जो है तो वो है hexadecimal number ठीक है जो hexadecimal number यह क्या है यह स्टार्ट होता है जीरो से जीरो वन टू थ्री फॉर फाइब सिक्स सेवन एट नाइन टैन 11 12 13 14 यहाँ पर नीचे लिखता हूं मैं 13 14 एंड 15 देखे थोड़ी सी कहानिस के लंभी hexadecimal ना डेसीमन मतलब दस हेक्सा मतलब छे तो यह अनिक दस होचा है किता होता होता है यहाँ पेर पास होते हैं यहां पर 16 यहां पर बस्ट इन यह प्ला मारे पास कूल 8 हैं यहां घ्रव हमारे पास और से दस इतनी बात समझ में आ अगई अब देखेंगे जितना आप सो Papag जितना आपके पास total digital होगा उतना ही उस संख्या का बेश होगा जैसे हम लोग क्या बोलते हूं गये सनते होंगे जैसे बात क cucumber उसका बेसे समय मैंने कोई number लेखा मैने को लिखा 204 परन और अब क्या है यह decimal number two है इन सारे 10 number पर स्था झाज आई वाइस और होगा इसका बेस टैन होगा बात समझ में आई मिंस यह मैं मैंने एक्जाम्पल लिखा है और इसका बेस क्या होगा इसका बेस होगा टैन इस बात को आप यादे कई बार एक्जाम में पूछा गया है कि वाट इस अब लिखते हैं इसका बेस क्या होता है इसका बेस होता है इसका बेस होता है बात समझ में आ गई ऑक्टन नंबर है तो मैं इसका मैं आपको एक्जाम्पल देता हूं यह एक मैंने इस एक्जाम्पल लिखा टू जिरो और सावन बेस कितना होगा एट तो इसको अमलों क्या कर सकते हैं कि जो इसका बेस होगा अक्टन नंबर का होता बेस वो क्या होता है वो एट होता है और रहकी बात हेक्जादेसिमल कि मैंने कहा आप से इसके कानी थोड़ी सी इसके बातले होती है अलागि मैं आपको फॉस्पर ट्रेलर देता हूँ बाकि में डिटेल में आपको जब पढ़ाऊंगो जब मैं आपको एक्जादेसिमल से कनवर्जन बताऊंग और डेसिमल ओडेसिमल भी जान लीजिए यहां पर क्या होता है ना यहां नाइन तक तो कह नंबर लिखा और माल लिए अपने नंबर लिखा और माले आपने नंबर लिखा डेसिमल में यसवान की अब आपने यह नंबर लिखा तो अब इसको आप 0 1 समझेंगे या 12 समझेंगे तो इसमें confusion हो सकता है ना इसलिए क्या करते हैं यहां पर जो हमारे software developers थे जिन्होंने number system को design किया है उन्होंने क्या किया है हमारे understanding थोड़ी सी आसान हो थोड़ी सी clear हो इसलिए उन्होंने क्या कि किया है 14 को E से रिप्रेजेंट किया है और 15 को F से रिप्रेजेंट किया है यह बात समझ में आ गई means what if you just you will proceed more than 9 in hexadecimal number then you have to switch over into the alphabets means what here the actual series of the number जो मैं आपको यहां पर लिख रहा हो निचे दिखाई दे रहा है ना था ध्यान से देखेगा जो whiteboard का range है हमारी technical team सपोर्ट करेंगी जो निचे whiteboard का range है वो निचे पुरा cover हो रहा है कि नहीं को देख लेते हैं हम लोग और यहां पर क्या हो रहा है 0 से start करेंगे हम लोग 1 2 3 4 5 6 7 8 और 9 तक तो सेम रहेगा लेकिन अब चुकर 10 हो चुका अब इसके बाद यहां पर क्या होगा A B C D और E अब देखिए 10 यह हो गया और 5 टोल कितना है 15 तो इसका बेस कितना होगा सफिच है यह दस यह1 1 1 को यह久िस्टेस के अंचैनल मदी को मैं आयगे इसका बेस कितना होगा इसका बेस होगा 16 ये सीं यानि कि सूर पूरी बात समंद में आपको यह था पूरा आपका इंट्रडेक्शन सेक्शन एक बार समने आपको र विजन करा रहा ह। द्यान से देखिए कि पूरे नंबर सिस्टम को देखना कुछ भी मिस नहीं करना ध्यान से करना है और यह हम लोग इस प्रकार पर जो अभी न भूले और कभी न भूले आए देखते हैं मैंने अब से क्या बोला कि जो हमारा देखिबल नंबर दूसरा बाइंडरी नंबर तीसरा ऑतल नंबर और चौथा क्या है है और भी नाइन नंबर होता है यह चीरो और सब्सक्राइब करते हैं कि हम लोग क्या करते हैं बाइनरी को करते हैं कि अक्तल को डेसिमल में क्या सब्सक्राइब करते हैं आयो देखते हैं कि अधिया है